खबरों में आगे बढ़ेंगे। यूपी सरकार की तरफ से संचालित समाजवादी ambulance के ड्राइवरों की मनमानी से कहीं शव को कंधों पर रखकर ले जाया जाता है तो कहीं गरीबी से लाचार परिजन बाइक पर लादकर ले जाते देखे जा रहे हैं। ताजा मामला कासगंज का है, जहां बीती रात भी इसी तरह का दृश्य जिला अस्पताल में देखने को मिला है, जहां सांस रोग से पीड़ित एक शख्स को मृत घोषित कर दिया गया। उधर शव को घर तक ले जाने के बदले ambulance के ड्राइवर ने परिजनों से पंद्रह सौ रुपये की डिमांड की। रुपयों के अभाव में परिजन शव को बाइक पर ही लेकर चल दिए। इस दृश्य को देखकर वहां मौजूद लोगों ने चंदा जमा किया, निजी ambulance, ambulance से शव को घर तक पहुंचाया। तस्वीरें आप देख रहे हैं, लगातार इस तरह के जो मामले हैं वो अब देखने को मिल रहे हैं। जहां पर कानपुर का कुछ दिन पहले का मामला आपको याद ही होगा। कानपुर में एक बच्चे की मौत हो जाती है, स्ट्रेचर तक उसको नहीं दिया जाता है, पिता कंधे पर बच्चे के शव को रखकर ले जाता है। अब ये मामला आप यहाँ पर देखते हैं, देख सकते हैं कि किस तरह से लगातार जो लापरवाही है वो सामने आती है। कासगंज का ये पूरा मामला, जहां यूपी सरकार की तरफ से संचालित समाजवादी ambulance के ड्राइवरों की मनमानी देखने को मिली है। पंद्रह सौ रुपये मांगे ड्राइवर ने परिजनों से, तो पंद्रह सौ रुपये की मांग की गई। इस दौरान परिवार वालों के पास पंद्रह सौ रुपये नहीं थे, तो जो आसपास के लोग थे उन्होंने चंदा इकट्ठा किया और निजी ambulance जो है उसको बुलाया गया। शर्मसार करने वाली ये तस्वीरें हैं। यहाँ पर मानवता बिल्कुल भी रह नहीं गई है। लगातार इस तरह के मामले उत्तर प्रदेश में सामने आ रहे हैं। कासगंज का ये पूरा मामला, एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं नेशनल वॉइस पर।